Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY, welcome to advait education। तो फाइनली आपकी RRB JE की बुक आ चुकी है, बहुत सारे लोग एग्जाम देने वाले, बड़ा नंबर होने वाला है और ये CBT 2 की बुक निकल रही है। इसका मतलब है कि सिविल वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बुक आ चुकी है और ये e-book के फॉर्मेट में है। आप गूगल के प्लेटफॉर्म पे जाएंगे और वहाँ से आप स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। प्राइस वगैरह सब कुछ मैं बताता हूँ। क्वेश्चन हो सकता है आपका रहे कि सर CBT 1 तो हुआ नहीं, सर CBT 2 की बुक लेके आ गए। CBT 1 की बुक भी एक आधी वीक में आने वाली है, वो प्रोसेस में है। CBT 2 की बुक पहले कंप्लीट हो गई तो CBT 2 की बुक पहले निकाल दिए। तो मैं Civil Engineering में हमारी बुक कैसी है, क्या है, सब बताता हूँ आप लोगों को, ठीक है। कुछ लोगों का क्वेश्चन होगा कि सर मैकेनिकल वालों का क्या होगा, तो मैकेनिकल वालों का मेरे को लगता है कि 10 से 12 दिन में उनकी बुक भी आ जाएगी, CBT 2 की बुक, ठीक है। तो डोंट वरी। अब देखिएगा आपके पास नाम रखे RRB JE Navigator CBT 2, this one. Civil Engineering आपके पास फाइनली RRB e-book आ गई, तो याद रखिएगा ये e-book है, ठीक है। थोड़ा अपडेट दे देता हूं मैं इसके बारे में। RRB Navigator CBT 2 branch Civil Engineering, कितने क्वेश्चन सॉल्व हैं? 4102 सॉल्व क्वेश्चन है इस बुक में। उसमें सब कुछ है, technical, non technical, subject wise पूरे सॉल्व क्वेश्चन है। पता आपके पास 15 सॉल्व पेपर है PYQ के, 15 सॉल्व पेपर जो 2019, 15 और 14 में हुआ था, इतने ही साल के पेपर्स अवेलेबल है ओवरऑल ही इंडिया में किसी के पास भी। तो जितने पेपर्स थे सब हमारे पास है 15, 15 PYQ के पेपर्स, और इससे बहुत एडवांटेज होगा। ये 15 PYQ के क्वेश्चन मिला के 4102 नहीं है, इस ये क्वेश्चन होंगे, फिर ये पूरे बहुत कलेक्शन है क्वेश्चंस का, सब मिला के 4102 क्वेश्चन है। तो अगर आप CBT 2 का एग्जाम अगर देने जा रहे हो तो इसके बिना तो नहीं जाना है आपको, ये 4102 क्वेश्चन तो पढ़ के जाना ही है, क्योंकि इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हो और इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, ठीक है, ओके। अब आपको थोड़ी सी बात अगर मैं कर दूं तो आपको पता है कि एक सीबीटी टोटल एग्जाम का पैटर्न कैसे होता है। CBT 1 होता है आपके पास, फिर उसके बाद CBT 2 होता है सेकंड स्टेज, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। क्या चीज़ नहीं दिखी इसमें, कोई इंटरव्यू, इसमें कुछ भी क्या नहीं होता आपके पास, कोई भी इंटरव्यू नहीं होता है। इसका मतलब है ये स्क्रीनिंग टेस्ट है, ये स्क्रीनिंग टेस्ट है और उसके बाद इस पे बेस्ड आपके पास रिजल्ट आएगा जो CBT 2 का आएगा। इसका मतलब CBT 2 is very very important, CBT 2 is very very important, इसी पे बेस्ड आपका रिजल्ट होगा। CBT 1 के मार्क्स काउंट नहीं होंगे, सिर्फ वो स्क्रीनिंग टेस्ट है कि CBT 2 में आपको अपीयर्स होने के लिए, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये ये पूरा हमारा आरआरबी जो जेई है उसके एग्जाम का पैटर्न है। उसके बाद आपको स्टेज 1 की अगर बात करूँ तो 90 मिनट्स आपके पास होते हैं और नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 होते हैं, 90 मिनट्स आपके पास होते हैं। सिलेबस आपको पता है कि इसका सिलेबस जनरल है, सबका कॉमन सिलेबस है, मैथमेटिक्स है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है, फिर जनरल अवेयरनेस है और फिर जनरल साइंस। फिर आपके पास सब लिखा हुआ है कि मैथमेटिक्स में नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने आएंगे, 30 आएंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग में कितने आएंगे, 25 आएंगे, जनरल अवेयरनेस में कितने आएंगे, 15 आएंगे, जनरल साइंस में कितने आएंगे, 30 आएंगे। टोटल टाइम, टाइम इन मिनट्स जो है वो 90 मिनट्स और टोटल जो क्वेश्चन है वो 100, 100 क्वेश्चन 90 मिनट्स। ये आपके पास CBT 1 होगा जो स्क्रीनिंग टेस्ट होने वाला है, उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है।
और ये जो होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा, स्क्रीनिंग जो CBT 1 की बात कर रहे हो, नेगेटिव मार्किंग होगी वन थर्ड, वन थर्ड, तो याद रखिएगा नेगेटिव मार्किंग है और ऑब्जेक्टिव टाइप है। अब CBT 2 पे आ जाते हैं। CBT 2 पे जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे CBT 1 से वो CBT 2 में आएंगे। इसके पेपर के पैटर्न में थोड़ा सा चेंज है, नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 है और 120 मिनट है, 2 घंटे का पेपर। सिलेबस में जनरल अवेयरनेस है, इसका मतलब जो CBT 1 में था, फिजिक्स और केमिस्ट्री जो CBT 1 में था, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर ये एक्स्ट्रा आपके पास, बेसिक्स ऑफ इन्वायरमेंट और पॉल्यूशन कंट्रोल ये एक्स्ट्रा है, और टेक्निकल एबिलिटीज, इसका मतलब ये हुआ कि आपको जो सब्जेक्ट है, टेक्निकल एबिलिटीज का मतलब ये हुआ कि जो आपका सिलेबस है टेक्निकल सिविल का वो है। अब आपके पास क्या होता है, CBT 2 में जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन जो होंगे 15 होंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री के 15 होंगे, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन के 10 होंगे, बेसिक ऑफ एनवायरनमेंट पॉल्यूशन के 10 होंगे, टेक्निकल मतलब आपके सिविल के क्वेश्चन 100 होंगे, टोटल 150 क्वेश्चन। तो ये जो सिविल के टेक्निकल 100 क्वेश्चन होंगे यही आपको सिलेक्शन के लिए हेल्प करेंगे, बाकी 50 भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपके पास टोटल होता है। आपके पास ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, वर्चुअल कैलकुलेटर आपको मिलेगा एग्जाम में, और नेगेटिव मार्किंग 1/3 मार्किंग है, चाहे CBT 1 हो चाहे CBT 2। अब आपके पास हमारी बुक का पैटर्न कैसे है, हमारी जब बुक आप स्टार्ट करोगे तो आपको बुक का पैटर्न ऐसा मिलेगा। जो सिलेबस है, इंजीनियरिंग मैकेनिक्स है, बिल्डिंग मटेरियल है, कंक्रीट टेक्नोलॉजी, सर्वेइंग है, कंप्यूटर एडेड डिजाइन है, जियो टेक्निकल इंजीनियरिंग है, हाइड्रोलॉजी, इरिगेशन है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल है, ये आरसीसी है, ये आपके पास design of steel structure, transportation, environmental estimation, costing, valuation, structure analysis, ये पूरे बुक का ऐसा पैटर्न मिलेगा आपको। ये जो लिखा हुआ है ये पेज नंबर है बुक के, जो आप ई बुक्स देखेंगे। अब आपके पास जब से-, जब और आगे बढ़ेंगे तो आपको दिखेगा फिर नॉन टेक्निकल सेक्शन, उसमें जनरल अवेयरनेस है जिसमें हिस्ट्री दिखेगा, ज्योग्राफी दिखेगा, पॉलिटी दिखेगा, इकोनॉमिक्स दिखेगा, जनरल नॉलेज है, स्पोर्ट्स दिखेगा। जनरल साइंस में फिजिक्स और केमिस्ट्री दिखेगा, बेसिक्स ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन है, basics of environmental pollution control है। इतना आपके पास पूरा का पूरा बुक का पैटर्न है। ये आपके पास प्रीवियस ईयर 15 क्वेश्चन से वो दिखेगा थर्ड में, बुक के लास्ट में दिखेगा। ये प्रीवियस ईयर 15 जो पेपर है, शिफ्ट 2019 में 28 तारीख को पेपर हुआ था, 28 अगस्त को, 28 अगस्त को ये आपके पास शिफ्ट 1, शिफ्ट 2, 29 आपके पास अगस्त को पेपर आपके पास जो हुआ था, ये शिफ्ट 2 है, ये 1909 है, शिफ्ट 1 है, 2608 है, ये आपके पास ये, ये 19 के पेपर है आपके पास, फिर ये 15 के पेपर है। ऐसे करके टोटल पेपर जो है वो 15 पेपर है। उस समय में नाम ऐसा लिखा था कि शिफ्ट 1 का ग्रीन लिखा हुआ था, इसका येलो लिखा था, इसका रेड, ऐसे कोड दिए थे कि ग्रीन येलो रेड। ये 2014 की बात है। फिर 2015 के पेपर है। टोटल कितने PYQ के पेपर है, 15 पेपर से, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ये पूरे सॉल्व है कि पेपर में कैसे क्वेश्चन आए थे, क्या आए थे। तो हम बहुत मेहनत की इसके लिए, अच्छा खासा एफर्ट करना पड़ा। और ये, ये जो बुक है ये डेडिकेटेड जो है फॉर RRB है। ऐसा नहीं कि किसी दूसरी बुक को आपको पढ़ना पड़ेगा कि यार एसएससी की बुक पढ़ लो आप RRB एग्जाम देने के लिए, नहीं। हमको मेहनत इसीलिए करनी पड़ी क्योंकि हम डेडिकेटेड फॉर RRB लाना चाहते थे। हमको ये भी पता है कि RRB का एग्जाम हर बार नहीं होता है, बट हम चाहते थे कि एक बार हम ला ले RRB की बुक को, तो उसके बाद जब भी नेक्स्ट बार भी RRB का एग्जाम होगा तो लोग देंगे। तो ये बुक डेडिकेटेड फॉर RRB एग्जाम है, इसको पूरे तरीके से RRB के लिए फ्रेम किया गया। टोटल नंबर ऑफ पेजेस अगर बोलूं इस बुक में तो 1103 पेजेस है, बट ये सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में क्योंकि e-book है, 1103, हार्ड कॉपी के फॉर्म में नहीं है।
अभी हम लोग सब सॉफ्ट कॉपी वाले फॉर्मेट में डिजिटल मीडियम प्लेटफॉर्म को हम यूज कर रहे हैं। अब हमारे गेट वगैरह की जो बुक्स आ रही है वो भी सब आप देखोगे, एप्टीट्यूड की बुक्स देखोगे, जितनी भी गेट की जो भी बुक्स है, हमारी बुक्स पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा चलती है। जो भी गेट की बात कर रहा हूँ तो गेट में हमारी बुक सबसे ज़्यादा चलती है क्योंकि हमारा स्टाइल बहुत अच्छा है। हम जिस तरीके से फ्रेम करते हैं, हम स्ट्रक्चर जिस तरीके से बनाते हैं, जिस तरीके से सॉल्यूशन देते हैं, जिस तरीके से कि स्टाइल होता है, वो हमारा सबसे बेस्ट है। कभी किसी गेट वाले एस्पिरेंट से पूछेगा हमारी बुक के बारे में। तो ये बुक उसी तरीके से अच्छे से अच्छे से लिखी गई है, ट्राई किया गया हमारे साइड से बेस्ट ट्राई किया गया कि आपको बड़ा अच्छा लगे, बाकी तो आपके फीडबैक के बेस्ट बातें होगी। ये 1103 पेजेस की बुक है, e-book है, बट हम क्या ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन के बाद सॉल्यूशन रखें। इसका मतलब है कि e-book से तो पीछे पलटा के आपको जाना नहीं पड़ेगा, क्वेश्चन के बाद ही सॉल्यूशन है, तो फटाफट आप आगे बढ़ सकते हैं, देख देख के आगे बढ़ सकते हैं। बट इतना पढ़ना बहुत जरूरी है एग्जाम के लिए, इतना पढ़ना जरूरी है अगर आप आरआरबी के एग्जाम को क्लियर करना चाहते हैं तो, इस बात को ध्यान रखिएगा। बाकी गूगल में जब आप जाओगे, जो गूगल का प्लेटफॉर्म है, तो वहाँ पे जब आप जाओगे तो आप देखोगे कि क्या बोलते हैं, वहाँ पे ना लगभग 20 से 25% वो लोग खुद से अपने आप से, हमारे बोलने से नहीं, अपने आप से सैंपल पेजेस देते हैं कि पहले आप देख लो कैसा पैटर्न लग रहा है, उसके बाद परचेस करो। तो ऐसा भी नहीं है कि परचेस करूँ कि ना करूँ, वैसे मैं प्राइस बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी गूगल इतना फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप आराम से सैंपल पेजेस देख सकते हो। प्राइस जो है वो ट्रिपल थ्री है इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी। जीएसटी को मिला के तीन सौ तैंतीस रुपये, तीन सौ तैंतीस रुपये जो है वो जीएसटी को मिला के है, तीन सौ तैंतीस रुपये जीएसटी को मिला के, ओके। हाँ, तो इसमें जीएसटी एक्स्ट्रा नहीं देना है। जो सीबीटी वन की बुक आएगी वो दो सौ बाईस रुपये की रहेगी, बट उसमें जीएसटी एक्स्ट्रा रहेगा, तो भी वो ज़्यादा महंगी नहीं पड़ेगी, दो सौ पचास दो सौ साठ ही पड़ेगी, मतलब जीएसटी के बाद भी। तो दो सौ बाईस प्लस जीएसटी होगा। ये थ्री थर्टी थ्री है आपके पास, बट जीएसटी इंक्लूसिव है, ठीक है। ये क्यूआर कोड है, इस क्यूआर कोड के थ्रू आप जा सकते हो, जहां से भी आपको परचेस करना है, मतलब जो भी हमारा प्लेटफॉर्म है जहां से आपको परचेस करना है वहां पे जा सकते हो, ठीक है। और बाकी लिंक जो होगा वो डिस्क्रिप्शन में होगा और पिन कमेंट में होगा। ये लिंक जो होगा वो डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में भी होगा ये लिंक, ठीक है। तो वहां से भी आप दिख जाएंगे। इस वीडियो के आप जब पिन कमेंट में देखोगे तो वहां पे भी आपको दिख जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी दिख जाएगा, ठीक है। तो अब, अब आपकी चॉइस है, बट मैं बोल रहा हूं कि नॉर्मली वो लोग जो पहले से प्रिपेयर होते हैं, मतलब ऐसे बहुत लोग होंगे जो सीबीटी वन क्लियर होने के बाद ही CBT 2 पढ़ना चालू करेंगे, उनके चांसेस थोड़े कम हो जाते हैं CBT 2 निकालने के, क्योंकि टाइम कम होगा सीबीटी वन और CBT 2 के बीच में। जिनको क्लियर है कि मैं सीबीटी वन तो स्क्रीनिंग टेस्ट है वो तो मैं निकाल ही लूंगा और CBT 2 मेरे को क्लियर करना है, ऐसे लोग CBT 2 ज़्यादा इजीली निकाल पाते हैं कंपेयर टू कि सीबीटी वन के होने का वेट करते हैं और उसके रिजल्ट का वेट करते हैं। तो ये हमारा माइंड सेटअप बहुत इंपॉर्टेंट है, हम कैसे सोचते हैं, कैसे प्लान करते हैं, और उसी तरीके से लोग सक्सेसफुल होते हैं जिस तरीके से वो प्लान करते हैं, ठीक है। बाकी तो जब आप बुक पढ़ेंगे तब आपका फीडबैक लिया जाएगा कि आपको कितना पसंद आता है, कैसा आपको फील हो रहा है, कैसा आपको लग रहा है। तो let's see आपको कितना पसंद आएगा, ठीक है, देखते हैं। Okay, thank you.